मुंगेर में मा सीता ने किया था पहली बार छट, जहां आज भी उपते हुए सूर्य और डोपते हुए सूर्य को अर्ग देने के मा सीता की पद्चिन्हों की निशान है मौजूद। उसके बाद ही उत्तर भारत सहित देश के कई राज्यों में यहां तक की कि अब विदेशों में मनाया जा रहा छट। मुंगेर छट का पर्व उत्तर भारतियों के लिए सबसे बड़ा पर्व है। यही कारण है कि इसे महा पर्व कहा जाता है। छटुरत के साथ कई मंदिरों और जगहों की महत्ता जुड़ी हुई है। इस कड़ी में एक नाम बिहार के मुंगेर का भी है। धार्मिंक मान्यताओं के अनुसार रामायं काल में माता सीता ने पहला छट कूजन बिहार के मुंगेर में गंगा कट पर संपन किया था। इसके प्रमान स्वरूप यहां आ मुंगेर के बारे में उल्लेक किया गया है। आनंद रामायं के अनुसार मुंगेर जिला के बबुआघाट से तीन किलो मीटर गंगा के बीच में पर्वकपर रिशी मुद्गल के आश्रम में मा सीता ने छट कूजन किया था। जहां मा सीता ने छट किया था, वो स्थान व रामराज्य के लिए राजसूर्य यग्य करने का निर्ने लिया। यग्य शुरू करने से पहले उन्हें वालमी की रिशी ने कहा कि मुद्गल रिशी के आये बिना यह राजसूर्य यग्य सफल नहीं हो सकता है। इसके बाद ही श्री राम सीता माता सहित मुद्गल रिशी के आश्रम पहुंचे। जहां मुद्गल रिशी ने ही माता सीता को यह सलाह दीथी की वह छट हुरत पूरा करे। आनंद रामायन के अनुसार रामद्वारा रावन का वद किया गया था। चून की रावन एक ब्रह्मन था इसलिए राम को ब्रहमा हत्या का पाप लगा। इस ब् मुद्गल के पास राम सीता को भेजा। भगवान राम को रिशी मुद्गल ने वर्तमान कष्टहरनी घाट में ब्रहमहत्या मुप्ती यग्य करवाया और माता सीता को अपने आश्रम में ही रहने का आदेश दिया चून की महिलाएं यग्य में भाग नहीं ले सकती थी। इ ृट्य दिया था। आज भी मंदिर के गर्ब घ्रह में पश्चिम और पूरबदिशा की और मातासिता के पएरों के निशान मौझूद है, इस मंदिर का गर्ब घ्रह साल के 6 महीने गंगा के गंगा में समाया रहता है। जब की गंगा का जल होती है स्थानिय लोगों का कहना है कि अगर सरकार इस और ध्यान दे तो ये परिटक का बड़ा केंद्र बन सकता है सुर्टि सम्मत और लोग सम्मत सास्त्र के अनुसार राश्वी यकिक के पहले गुरु वसिष्ट के करने पर माता सीता के साथ प्रभुराम मौंगीर आये हैं गंगा के बीच में वस्तित पांच चोटी चोटी पहाडियों के सिंखलाओं में पर जिसे मौनी पर्वत मौनी पर्वत के नाम से हम सभी जानते हैं मुंगिर वासी जानते हैं वहां मुगदल दिशी का आश्रम था, वहां माता सीखता के साथ प्रहु राम गये हैं और उनसे आग्रह किया है राश्री योगी में सामिल होने के लिए और आशिरवात की कामना किया है। वहां मुगदल दिशी के आश्रम में जहां पाढ़ की सिंखला है, वहां सुरी पाष्णा कीती, ऐसा लोग संबत, सुति संबत बाते हैं, जो हम लोग ने पूरवस से सुनी और समझी है। चट एक ऐसा उपाष्णा का परु रहा है, जिसे बिलकुल प्रोहित बृत्ति से लग समाजिक सम्रहतार के साथ बनाने की प्रमपरारी है। संतान प्राप्ति के संतान के लिए इस नाते से मुंगेर से होता हुआ गंगा के अवस्तित जितने भी सहर हैं, वहां छट की प्रमपरा है। चुकि बात ये उस समें त्रेता की है और प्रोहित बृत्ति उस समें चरम पे था। ऐसे दौड़ में और पुत्र के संतान की प्राती संतान की संब्धिक लिए मुगदल इसी दारा इस बृत को सुरी पास्टना के साथ तब वाले बृत को माता सीता ने किया। और सीता के साथ आसपास के जो गाउंक और आस्रम के आसपास की महिलाएं भी थी वो सब भी सामिल हुई थी माता सीता तो फिर जनक पूरी लौड गई लेकिन उसके बाद जो आसपास की माताएं थी वो इसको कंटिन्यू करने लगी और यहां से धीरे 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 बढ़ती हैं और सबसे वड़ इसमित प्रॉट की किशेता है कि बिलकुल चुआ चुद से उपर समाजिक संवर्थाएं कैप्रव है और जो मौशमी फल रूजू आ उन फलों के साथ इस मौशम के आलोग में उन फलों के साथ किस्षप्रथा सम्हलाई करती है और ऐसा मानिता है लोग